हाय दोस्तों this side K K K K from G जी जी हाँ दोस्तों, ये सामने है नाहरगढ़ की बहुत खूबसूरत, बहुत ऊंचाई वाली पहाड़ियाँ और इन्हीं पहाड़ी के सामने स्थित है अपना है जयपुर और जयपुर के सामने है Garh Ganesh. जी हाँ दोस्तों, मैं बता दूँ, आज जो है मैं बहुत ही ज़्यादा दुखी हो गया हूँ मैं। मेरा दुखी होने का एक सबसे बड़ा रीज़न ये है कि भगवान ने, भगवान की सबसे अनमोल कृति इंसान है और आज इंसान ही इस तरह से प्रकृति के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं कि मुझे देख के बहुत गुस्सा भी आ रहा है और दुख भी हो रहा है। ये देखिए दोस्तों, ये क्या है ये? हाँ मैं मानता हूँ कि आप लोगों की आस्था है, विश्वास है कि यहाँ पे जहाँ कहीं भी मंदिर पे जाए वहाँ घर बनाकर आए तो उससे घर बन जाता है। लेकिन दोस्तों, क्या आप किसी दूसरे का घर तोड़ के खुद का घर बना पाओगे? क्या आप दूसरों का घर तोड़ के खुश रह पाओगे? आप लोगों ने जब भी घर बनाते हो तो दूर जगह से पत्थर ना लाके यहीं जो इस पेड़ के पेड़ के पत्थर है उसी को, उसी से घर बना लेते हो। दोस्तों, मैं आप लोगों की श्रद्धा का पूरा सम्मान करता हूँ, उनको पूरी रेस्पेक्ट देता हूँ, बट आप लोग खुद ही सोचिए ना यार, प्रकृति का घर तोड़ के आप अपना घर बना रहे हो, क्या ये सही है? मतलब इस तरह से देखिए ना, यहाँ पे देखिए पूरी दीवार जो है, मतलब पत्थर बनाने के चक्कर में, घर बनाने के चक्कर में पूरी दीवार का तोड़ दिए पूरी की पूरी। तो क्या दोस्तों आप ही बताइए ना मुझे, क्या ये सही है? क्या इस तरह से आप लोगों का घर बन पाएगा? क्या इस तरह से आप लोग सफल हो पाएंगे? और अगर हो भी गए तो मन में कितना अफसोस रहेगा आपके हो। मैं आपकी श्रद्धा के लिए आपको सजेस्ट करता हूँ, आपको बनाना है ना तो बनाइए ना यार, लेकिन कम से कम दूसरों का घर तोड़ के मत बनाइए ना इस तरह से पत्थर। यहाँ पे Green Seva वाले बहुत मेहनत करते हैं यार। Green Seva के जहाँ कहीं भी पेड़ लगे होंगे वहाँ सब लोग बहुत मेहनत करते हैं यार, ये पत्थर उनका घर बनाने के लिए। और आप लोगों के अपनी श्रद्धा के लिए उनका घर तोड़ के, एक पेड़ का घर तोड़ के और अपने घर बनाने की कोशिश कर रहे हो। आप लोगों को क्या लगता है कि ये पेड़ कुछ बोलते नहीं तो तोड़ दो उनका घर, है? कैसे काम चलेगा यार? ध्यान रखना, प्रकृति जब रिप्लाई करती है ना तो उस रिप्लाई में जो है आवाज़ नहीं होती है। उत्तराखंड त्रासदी याद रखना, वो भी इंसानों की गलती की वजह से ही आई थी वो। और आज इंसान जो वापस से वही गलती कर रहा है, प्रकृति के साथ खिलवाड़ कर रहा है, उनके घरों को तोड़ रहा है।
तो मेरा आप सब लोगों से निवेदन है, कृपया आप अपनी आस्था विश्वास बनाए रखिए, कोई इशू नहीं है, बट आप किसी का घर तोड़ के अपनी आस्था विश्वास को मत करिए। आपको घर बनाना है तो दूसरे पत्थर लेके आइए ना यार। कहा है यहाँ पे पहाड़ियों पे कब से पत्थरों की कमी हो गई? कोई कमी नहीं है यहाँ पे पहाड़ों पे पत्थरों की। अब बनाइए, जितना बड़ा बना सकते हो बनाइए ना, श्रद्धा है बनाएंगे, सब बनाएंगे, भग, भगत जो भी आएंगे सब बनाएंगे। लेकिन यार कम से कम यार ये प्रकृति के साथ ऐसा मत करिए यार, प्लीज़। मेरा आप सब लोगों से निवेदन है, और उन लोगों से भी निवेदन है जो नहीं बना रहे हो बट वो देख के चले जाते हैं। जो बना रहे हैं उन लोगों को टोका करे कि एटलीस्ट यहाँ पे पेड़ों के पत्थरों को ना तोड़े। आज से आप सब लोग प्रण ले, संकल्प ले कि घर बनाए, बहुत बड़ा बनाए, बट किसी का तोड़ के ना बनाए इस तरह से। ये पूरी दीवार ही तोड़ दी है यार। और जो लोग देख रहे हैं वो लोग टोकने की आदत बनाए दूसरों को, उनको समझाने की आदत बनाए। चलिए फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय।